आइए नमस्कार, फिर से स्वागत है आप सबका मैपिंग क्लास में, यानी World mapping कार्यक्रम चल रहा है और indian mapping कार्यक्रम आपका हो गया है। जो लोग नए हैं उन लोगों के लिए है कि इंडिया का जो 25 मैपिंग सीरीज हुआ है उसको जाके आप कर लीजिए, वो सिस्टमेटिक अरेंज किया गया है आपके चैनल पे, तो इसको आप करने की कोशिश कीजिए। और जितने भी लोग हैं जो लगातार कर रहे हैं, हयात, झांसी, शिवम कुमार और अलिविया, अंजलि, अरुण श्रीवास्तव, आप सब सिस्टमेटिक कीजिए। और सिस्टमेटिक करने का मतलब है ये सिलेबस आपको बहुत ही कॉन्फिडेंस दे देगा। जब भी आप देखेंगे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स का या आने वाले क्वेश्चंस कोई भी होगा तो क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। तो थोड़ा सा मेहनत आपको ज़रूर करना चाहिए इन सब चीज़ों पे। और आज का जो इशू है, आज का जो टॉपिक है वो है विश्व के पठार, प्लेट्यू, यानी विश्व में कौन से पठार हैं, किस तरह से बनते हैं, कौन से और किस प्रकार के पठार पाए जाते हैं, उनसे संबंधित है। तो आप लोग क्या कीजिए कि आप लोग एक World map ले लीजिए और World map में मैं तो अलग-अलग बताऊंगा, लेकिन आपको एक World map पे इन सारे पठारों को करना है और इन सारे पठारों की प्रकृति को भी आपको देखना होगा। तो प्रकृति यानी उसका जो फॉर्मेशन हुआ है, कैसे हुआ है, इन सब के बारे में भी आपको दी जाएगी जानकारी। तो आइए सबसे पहले हम शुरू करते हैं कहाँ से, तो नॉर्थ अमेरिका के प्लेट्यू से। कौन-कौन से प्लेट्यू हैं नॉर्थ अमेरिका में, उसके बारे में जानते हैं। तो आइए देखते हैं। देखिए ये जो है map आप देख ही रहे हैं, ये map किस चीज़ का है, तो नॉर्थ अमेरिका का map है। आप जानते हैं इस map में, इस map में ज़रा देखिए, ये जो क्षेत्र है ये आप देख रहे हैं ना, ये जो क्षेत्र है ये यहाँ से ऊपर कनाडा का क्षेत्र है। ये जो आप देख रहे हैं ग्रीन रंग का जो शैडो किया हुआ है ये है कनाडा। कनाडा का जो क्षेत्र है ये ग्रीन वाला क्षेत्र है, इससे ऊपर कनाडा का क्षेत्र है। अब देखिए यहाँ पे कौन-कौन से पठार को आपको करना है, तो आप जरा इसको फोकस कीजिए। सबसे पहले देखिए ये जो पठार मैंने किया है, सबसे पहले ये जो पठार है ये सबसे इंपॉर्टेंट पठार है, ये कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये पठार कौन सा है, तो याद रखिएगा ये जो पहला पठार हमने किया है इसका नाम है कोलंबिया का पठार, Colombian plateau, Colombian plateau, Colombia का पठार, समझ गए। अब ये कोलंबियन प्लेट्यू है कहाँ पे, तो आप देख रहे हैं इसका मैक्सिमम एरिया कहाँ पे है, ये ब्रिटिश कोलंबिया यानी कनाडा का है। ये कोलंबियन प्लेट्यू जो है ये कनाडा का है, समझ गए, कनाडा का है। और याद रखिएगा क्या क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा इसमें, यहाँ पे फोकस करिए, जैसे कनाडा में मैंने शेडिंग किया हुआ है, जो ब्लैक रंग का जो शेडिंग है ये कोलंबियन प्लेट्यू है। अब इससे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? पहला क्वेश्चन, ये किस तरह का पठार है? तो याद रखिएगा ये वॉल्केनिक प्लेट्यू है। वॉल्केनिक प्लेट्यू समझते हैं, वॉल्केनिक प्लेट्यू है। वॉल्केनिक प्लेट्यू क्या होता है? आपको बताया गया था कि वॉल्केनिक प्लेट्यू का मतलब है कि अगर ये क्रस्ट है, अगर सपोज कीजिए जिस पे आप रहते हैं ये क्रस्ट है, अब ये क्रस्ट का मतलब है धरती का सबसे ऊपरी भाग, ये क्रस्ट जो सॉलिड है जिस पे आप घर बना रहे हैं, और इसके नीचे मैग्मा है। आप जानते हैं कि ये मैग्मा अगर निकल कर ऊपर चला आया और फैल गया तो ये क्या बन जाएगा? एक लावा बन जाएगा और लावा पठार कहलाएगा। तो कोलंबिया एक तरह का क्या है? लावा पठार है। याद रखिएगा ये एक तरह का लावा पठार है, लावा प्लेट्यू इसको कह सकते हैं। समझ गए? तो ये दो क्वेश्चन हमेशा याद रखिए। इसकी प्रकृति क्या है? तो इसकी प्रकृति लावा की किस्म की है, यानी लावा की किस्म की है। दूसरा, कोलंबियन प्लेट्यू के नीचे अगर मैं आपसे कहूं कि इसी का थोड़ा सा पार्ट है जो यहाँ पे आप देखेंगे, इसको हम स्नैक पठार कहते हैं। स्नैक याद रखिएगा, इसको हम क्या कहते हैं? तो ये जो रीजन मैं आपको रेड रंग से मैं आप बता रहा हूँ, ये रीजन, ये देखिए, ये स्नैक पठार है। याद रखिएगा कौन सा पठार? स्नैक प्लेट्यू। समझ गए? यहाँ पे एक प्रमुख नदी है जो स्नैक नदी है, वो बहती है। समझ गए? तो याद रखिए कोलंबिया पठार और स्नैक पठार दोनों क्या है? वॉल्केनिक प्लेट्यू है। कौन सा प्लेट्यू है? वॉल्केनिक प्लेट्यू। कोलंबिया प्लेट्यू और स्नैक प्लेट्यू, ये दोनों है नॉर्थ अमेरिका का प्लेट्यू है। और स्नैक प्लेट्यू क्या है? तो ये यूएसए और कनाडा दोनों में है स्नैक प्लेट्यू। ये क्या है? ये है आपका ज्वालामुखी पठार यानी वॉल्केनिक प्लेट्यू, याद रखिएगा। ये सब आप लिखते चलिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ अलास्का के जस्ट नीचे आप देखिएगा यहाँ पे, और अलास्का में भी इसका क्षेत्र है, इसका नाम है यूकॉन प्लेट्यू, यूकॉन का पठार, यूकॉन प्लेट्यू। याद रखिएगा कौन सा पठा-, पठार? यूकॉन का पठार। तो ये जो सेटिंग हमने किया हुआ है ब्लैक रंग से आप देख रहे हैं, ये इसको हम क्या कहेंगे? यूकॉन, यूकॉन प्लेट्यू। यहाँ पे एक नदी है जो अलास्का की एक प्रमुख नदी है, यूकॉन। याद रखिएगा इस नदी पे कौन सा, कौन सी रिवर है? यूकॉन रिवर बहती है। यूकॉन रिवर कहाँ की नदी है? ये अलास्का की नदी है। This is river of Alaska. समझ गए? तो ये यूकॉन प्लेट्यू है, यूकॉन प्लेट्यू। समझ गए? इसके बाद।
अब एक एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, ये जो कोलंबिया का पठार है, अब देखिए ये कोलंबिया का पठार है, ये एक और क्वेश्चन इसमें लिख लीजिएगा, ये कोलंबिया का पठार, इसमें एक और क्वेश्चन लिख लीजिएगा कि ये किस तरह का पठार है, तो याद रखिएगा इंटर माउंटेन प्लेट्यू। क्या है? इंटर माउंटेन प्लेट्यू, अंतरा पर्वतीय पठार। कौन सा पठार? इंटर माउंटेन प्लेट्यू। किसमें लिखना है? कोलंबियन प्लेट्यू में। ये इंटर माउंटेन प्लेट्यू क्या होता है? तो देखिए इंटर माउंटेन प्लेट्यू का मतलब है पर्वतों के बीच, दो पर्वतों के बीच अगर कोई पठार बना हुआ है, समझ गए, ये अगर पठार बना हुआ है प्लेट्यू, प्लेट्यू के बारे में तो आप जानते हैं, एवरेज हाइट कितने से कितने होती है? 300 से 700 मीटर के बीच, जो आसपास के एरिया से कंपेयर किया जाता है इसका, और जो नॉर्मली सी लेवल है उसको माना जाता है। अगर पठारों का क्षेत्र है तो उसमें आसपास के एरिया को लिया जाएगा, जैसे तिब्बत में या आसपास का जो क्षेत्र होता है उससे 300 से 700 मीटर तभी वो पठार माना जा सकता है। उसका एवरेज हाइट तिब्बत का 4000 मीटर है, लेकिन वो पठार इसलिए है क्योंकि आसपास के एरिया से 700 से 300 से 700 मीटर है। तो ये जो प्लेट्यू है, जो दो पर्वतों के बीच का प्लेट्यू होता है, उसको हम कौन सा प्लेट्यू कहेंगे? तो ये जो प्लेट्यू हुआ, इसी प्लेट्यू को हम इंटर माउंटेन प्लेट्यू कहते हैं। समझ गए कौन सा प्लेट्यू? इंटर माउंटेन, अंतरा पर्वतीय पठार, याद रखिएगा। तो कोलंबिया का जो पठार है ये क्या है? ये एक अंतरा पर्वतीय पठार है, इंटर माउंटेन प्लेट्यू है। समझ गए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए। अब देखिए यहाँ पे आइए, ये जो पठार आप देख रहे हैं, ये ये पठार क्या है? ये जो पठार आप देख रहे हैं ये और ये पठार, इसमें सबसे पहले आइए, ये पठार जो है इसको हम कहेंगे कोलोराडो का पठार। कौन सा पठार? कोलोराडो, कोलोराडो का पठार, कोलोराडो प्लेट्यू। समझ गए, कोलोराडो का पठार। ये जो पठार आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये कोलोराडो का पठार, याद रखिएगा। तो ये याद रखिएगा यहाँ पे कोलोराडो का पठार। अब मैं इसको मिटा दे रहा हूँ, ये वाले सारे मिटा दे रहा हूँ।
समझ गए? तो अब देखिए ये कोलोराडो का पठार, अगर आपसे पूछा जाए ये कहाँ है तो याद रखिएगा ये यूएसए में यहाँ पे एक प्रांत है एरिजोना। एरिजोना क्या है? यूएसए का स्टेट है। यहाँ कोलोराडो का पठार पाया जाता है, यूएसए का पठार है कोलोराडो का पठार, कोलोराडो याद रखिएगा, कोलोराडो का पठार, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये जो देख रहे हैं यहाँ पे एक अपलेशियन पर्वत है और ये जो पठार है इसको हम कहते हैं पिडमोंट पठार, पिडमोंट, पिडमोंट प्लेट्यू, समझ गए? ये पिडमोंट पठार है। अब पिडमोंट पठार से क्या क्या क्वेश्चन होगा, तो पिडमोंट प्लेट्यू, तो ये पिडमोंट पठार, ये एक, एक तरह से मैं आपको बता दूं ये कहाँ है, तो ये अपलेशियन, अपलेशियन माउंटेन, अगर ये अपलेशियन माउंटेन है तो ये इसके पदीय क्षेत्र में है। पद का मतलब होता है उसके निचले वाले क्षेत्र में ये पठार का निर्माण हुआ है, समझ गए? तो ये अगर मैं कहूँ कि कौन सा, कौन सा पर्वत है, एपलेशियन पर्वत, उसके पद के नीचे बना है, तो ऐसे पठार को हम कौन सा पठार कहते हैं, पिडमोंट प्लेट्यू। तो पिडमोंट प्लेट्यू का मतलब है ये एक तरह का, किस तरह का प्लेट्यू है, पिडमोंट प्लेट्यू। यहीं से क्लासिफिकेशन हुआ है वर्ल्ड में और इसका नाम पिडमोंट प्लेट्यू रखा है। तो टाइप्स इसका क्या है, इसको हम पर्वत पदीय पठार भी कहते हैं। तो ये अपलेशियन माउंटेन के पदीय क्षेत्र में है, समझ गए? कौन से क्षेत्र में है, पदीय क्षेत्र में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, यहां तक आप समझ गए। ये जो प्लेट्यू है, इस प्लेट्यू को देखिए, ये जो यहाँ पे हमने बनाया है मिसिसिपी के पास, ये एक ओजार्क प्लेट्यू है, ओजार्क, ओजार्क प्लेट्यू, याद रखिएगा कौन सा प्लेट्यू, ओजार्क प्लेट्यू। यहाँ पे जो मैं फोकस कर रहा हूं ये कौन सा प्लेट्यू है, ओजार्क प्लेट्यू, ओजार्क पठार, याद रखिएगा ओजार्क प्लेट्यू, ओजार्क प्लेट्यू, याद रखिएगा कौन सा पठार है ये, ओजार्क प्लेट्यू। अब देखिए ये कहाँ फैला हुआ है, मसूरी, अरकानसास, यानी ये जो स्टेट है, ये कौन सा स्टेट है याद रखिएगा, ये स्टेट जो है ओजार्क प्लेट्यू का, ये है मिसूरी, अरकानसास और ओक्लाहोमा। ओक्लाहोमा, ओक्लाहोमा ये क्या है? प्रोविंस है, समझ गए? मसूरी, अरकानसास और ओक्लाहोमा में है। और दूसरा याद रखिएगा ओजार्क प्लाट, प्लेट्यू, ये एक तरह का डोम सेप्ट प्लेट्यू है। कौन सा है? Dome shaped plateau. Dome shaped का मतलब होता है गुंबदाकार प्लेट्यू। गुंबद देखा है आपने? जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ अगर कोई पठार का की संरचना इस तरह से गुंबद के तरह से हो जाए, गुंबद की तरह से मतलब थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ, तो इस तरह से इसकी संरचना है। तो ऐसे जो प्लेट्यू बनते हैं इसको हम क्या कहते हैं? डोम सेप्ट या गुंबदाकार, डोम सेप्ट प्लेट्यू, समझ गए? ये डोम सेप्ट प्लेट्यू है। तो नॉर्थ अमेरिका में आपने देखा है। अब देखिए यहाँ पे आपने देख लिया ये सारे पठार हैं। अब यहाँ देखिए ये लॉरेंसिया का पठार है, इसको क्या कहेंगे? लॉरेंशियल प्लेट्यू। तो लॉरेंसिया नाम तो सुना ही होगा, लॉरेंशियन प्लेट्यू, ये क्या है? कनाडा में है। लॉरेंशियल प्लेट्यू ये कनाडा में है। लॉरेंशियन प्लेट्यू ये कहाँ है? तो ये कनाडा का क्षेत्र है, याद रखिएगा। This is the Laurentian plateau, याद रखिएगा। मैंने आपको कहा था कि ये जो लॉरेंशियन शिल्ड है ये बहुत पुराना शिल्ड है। पुराना का मतलब क्या होता है? तो याद रखिएगा, मैंने आपको कहा था कि जब धरती पहले थी तो क्या थी ये? अगर मैंने कहा था कि पहले एक ही धरती हुआ करती थी या एक ही महाद्वीप हुआ करता था, जिसको क्या कहते थे हम? पेंजिया कहते थे, कहते थे ना। जब इस पेंजिया को आप देखेंगे तो जब पेंजिया एक ही महाद्वीप था तो धीरे-धीरे क्या हुआ, कूलिंग प्रोसेस के कारण दरारें आ गई और पेंजिया दो भागों में टूट गया। ऊपर वाले पार्ट को हमने क्या कहा? लॉरेंसिया। ऊपर वाले पार्ट को हमने लॉरेंसिया कहा या अंगारा लैंड कहा, अंगारा लैंड कहा था। और नीचे वाले दक्षिण वाले पार्ट को क्या कहा था? गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड, समझ गए? तो गोंडवाना लैंड, तो एक तो लॉरेंसिया और एक गोंडवाना लैंड। तो अगर मैं आपसे कहूं कि जो लॉरेंशियल शिल्ड है ये अभी भी बहुत पुराना है। ये जो लॉरेंसिया अभी तक ये जो नाम दिया गया है ये विश्व का एक प्राचीनतम श्रृंखलाओं में से एक है। यानी ये किस काल का है? तो याद रखिएगा आर्कियन काल का, आर्कियन रॉक्स यहाँ पे पाए जाते हैं। विश्व का सबसे प्राचीन रॉक्स कौन सा है? आर्कियन रॉक्स। समझ गए? विश्व का सबसे प्राचीन, अगर पूछा जाए विश्व की सबसे प्राचीन चट्टान कौन सी होती है तो आर्कियन की चट्टान, ठीक है, आर्कियन। ये लॉरेंसिया है, जब पृथ्वी बनी थी उसी समय का रॉक्स है, यहाँ पे बहुत पुराना है। यानी आर्कियन रॉक्स कौन सी रॉक्स होती है? तो याद रखिएगा इग्नियस रॉक्स होती है। ये कौन सा रॉक्स होती है? इग्नियस रॉक्स, यानी आग्नेय चट्टान होती है। समझ गए? तो ये आग्नेय चट्टान है, बहुत पुराना धरती है। दूसरा है गोंडवाना का जो क्षेत्र है, ये वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में आप देखेंगे गोंडवाना का क्षेत्र बहुत जगह पे, अफ्रीका में भी है, ऑस्ट्रेलिया में है, ये सारा साउथ अमेरिका वाला पार्ट, अफ्रीका वाला पार्ट, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका और इंडिया का दक्षिण पार्ट। तो हमारे इंडिया में कौन सा पार्ट है? तो पेनिनसुलर इंडिया। पेनिनसुलर इंडिया को पहले क्या कहते थे? गोंडवाना लैंड के नाम से ही जानते थे। पेनिनसुलर इंडिया को गोंडवाना क्षेत्र ही कहते थे। तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ जो प्लेट्यू है, ये प्लेट्यू कौन सा है जरा देखिए, इसको देखिए, यहाँ तो आप कर चुके हैं। ये जो प्लेट्यू है इसको हम मैक्सिको का पठार कहते हैं, मैक्सिको, मैक्सिकन प्लेट्यू। तो मैक्सिकन प्लेट्यू ये क्या है? ये जो है याद रखिएगा जो मैक्सिको का पठार है वो भी आप लिख लीजिएगा, ये कौन सा पठार है? ये इंटर माउंटेन प्लेट्यू है। तो ये मैक्सिको के आंतरिक भागों में है, इसलिए इंटर माउंटेन प्लेट्यू है। याद रखिएगा इंटर माउंटेन प्लेट्यू का मतलब होता है पर्वतों से घिरा हुआ प्लेट्यू। समझ गए? चारों तरफ से पर्वत से घिरा हुआ है, तो इंटर माउंटेन अंतरा पर्वतीय पठार है। तो आप नॉर्थ अमेरिका के सारे प्लेट्यू को जान गए हैं, समझ गए? ये इंटर माउंटेन प्लेट्यू के नाम से जाना जाता है, समझ गए? तो ये है आपका टोटल प्लेट्यू। अब अगर हम आए तो साउथ अमेरिका के पठारी क्षेत्र में आते हैं। साउथ अफ्रीका में, हम्म, अब देखिए साउथ अफ्रीका में आइए, साउथ अफ्रीका। अब देखिए, अब साउथ, साउथ अमेरिका में ये कौन-कौन सा पठार है जरा देखिए। सबसे पहले ये देखिए जो सेट किया गया है ये कहाँ है? अर्जेंटीना है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे आप देखेंगे तो साउथ अमेरिका का अगर map आप देख रहे होंगे तो आप जानते हैं ये ब्राज़ील का क्षेत्र है और ये जो सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री है ये है अर्जेंटीना। अब अर्जेंटीना में ये जो पठार आप देख रहे हैं ये एंडीज के पिडमोंट एरिया में है। इट्स, इसे हम कौन सा पठार कहेंगे? दिस इज कॉल्ड पेटागोनिया का पठार, पेटागोनियन प्लेट्यू।
क्या कहेंगे इसको? पेटागोनिया प्लेट्यू। ये जो एरिया देख रहे हैं ये पेटागोनिया का पठार है। अब अगर मैं कहूँ ये किस तरह का पठार है, तो आप जानते हैं ये जो है, ये जो पर्वत है यहाँ पे विश्व का सबसे लंबा पर्वत, विश्व का सबसे लंबा महाद्वीपीय पर्वत, विश्व का सबसे लंबा पर्वत नहीं, विश्व का सबसे लंबा महाद्वीपीय पर्वत। विश्व का सबसे लंबा पर्वत कौन सा है? ये है समुद्र के अंदर मिड अटलांटिक रिज है, यानी मध्य अटलांटिक कटक है। तो ये अगर एंडीज है तो आप याद रखिए एंडीज के इस क्षेत्र में यानी पदीय क्षेत्र में, पिडमोंट क्षेत्र में इस पठार का निर्माण हुआ है। किसका? पेटागोनिया का। तो इसको हम कौन सा पठार कहेंगे? पिडमोंट पठार। ये कौन सा पठार है? पिडमोंट, पिडमोंट पठार यानी पिडमोंट प्लेट्यू इसको कहेंगे। समझ गए? तो ये पिडमोंट प्लेट्यू है। कौन सा? पेटागोनिया का पठार। तो अगर पूछा जाए ये है कहाँ, तो ये अर्जेंटीना में है। कहाँ है ये? अर्जेंटीना में है। याद रखिएगा कहाँ है? अर्जेंटीना में है। समझ गए? अर्जेंटीना में है ये, अर्जेंटीना। उसके बाद ये देखिए, ये जो पठार आप देख रहे हैं ये देश जो है बोलीविया है। आप याद रखिएगा कि दक्षिण अमेरिका में दो देश है जो लैंडलॉक्ड है। ये ये देश है बोलीविया, देख रहे हैं ना, जिसकी राजधानी क्या है? लापेज। ये देखिए, ये जो बोलीविया है इसकी राजधानी लापेज है यहाँ पे। और ये जो पठार है इसको बोलीवियन प्लेट्यू कहते हैं। हाँ, दो दो कंट्री जो लैंडलॉक्ड है, ये पाराग्वे है और एक बोलीविया है, याद रखिएगा, पाराग्वे और बोलीविया। ये उरुग्वे अटलांटिक से लगता है इसकी सीमा। तो दो है लैंडलॉक्ड। बोलीविया में ये जो पठार आप देख रहे हैं इसको हम बोलीवियन प्लेट्यू कहते हैं। बोलीवियन प्लेट्यू, याद रखिएगा, कौन सा प्लेट्यू कहते हैं? बोलीवियन प्लेट्यू। समझ गए? अब बोलीवियन प्लेट्यू से क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, बोलीविया के पठार से क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा? अब ये बोलीवियन प्लेट्यू अगर आपसे पूछा जाए किस तरह का पठार है, तो याद रखिएगा ये भी आप जानते हैं, ये बोलीविया का जो पठार है पूरा एंडीज का जो क्षेत्र है इसके बीच है। इसका मतलब है ये इंटर माउंटेन प्लेट्यू है, याद रखिएगा, इंटर माउंटेन प्लेट्यू। इसको हम क्या कहते हैं? इंटर माउंटेन प्लेट्यू। समझ गए? तो ये बोलीविया का पठार है जो इंटर माउंटेन प्लेट्यू के नाम से जाना जाता है, यानी अंतरा पर्वतीय पठार इसको कहते हैं।
इसके बाद देखिए पीरू प्लेट्यू, पीरू का पठार। तो ये भी अगर आप देखेंगे, ये ये जो कंट्री है यहाँ पे पीरू है, और मैंने आपको बताया था यहीं पे पीरू कैरेंट्स भी चलती है, एल नीनो का जो संबंध है इसी से है। तो यहाँ पे आप देखेंगे एक एल नीनो कैरेंट आ जाती है, एल नीनो गर्म जलधारा की चलती है पीरू के। अब एल नीनो के बारे में मैं पहले बता चुका हूं आपको, फिजिकल geography कंप्लीट हो चुका है, उसमें जाके देखिएगा, ओशियन कैरेंट्स में बताया हुआ था। और एल नीनो एक अलग से चैप्टर था, एल नीना ला नीना ये सब में बताया था। ये जो पठार है ये पीरूवियन प्लेट्यू है, याद रखिएगा कौन सा प्लेट्यू, पीरूवियन प्लेट्यू, पीरू का पठार। तो पीरू का पठार कहाँ होगा, पीरू में होगा, लेकिन ये भी किस तरह का पठार है याद रखिएगा, कौन सा पठार है, inter mountain plateau, inter mountain plateau यानी अंतरा पर्वतीय पठार है। याद रखिएगा पीरू का जो पठार है वो क्या है, अंतरा पर्वतीय पठार है, ये अंतरा पर्वतीय पठार है, याद रखिएगा कौन सा पठार है, अंतरा पर्वतीय पठार। यहां तक हो गया, तो यानी यह ये वाला क्षेत्र आपका हो गया है, समझ गए। तो ये मेजर मेजर प्लेट्यू यहाँ पे है, समझ गए। यहां तक हमने आपको बता दिया। एक और पठार जिसको हम कहते हैं ब्राजीलियन हाईलैंड्स, तो याद रखिएगा ये जो क्षेत्र है यहाँ पे आप देख रहे हैं, this is the Brazilian highlands इसको कहते हैं, और इसको ब्राजील का पठार कह सकते हैं, ब्राजील प्लेट्यू। तो इसको हम लिख देते हैं यहाँ ब्राजीलियन प्लेट्यू। तो ये कभी पूछा नहीं जाएगा, तो जब भी ये अगर पूछा जाता है ब्राजीलियन प्लेट्यू तो आप तो समझ ही जाएंगे ये कहाँ है, इसलिए ये मैक्सिमम नहीं पूछा जाता है। दूसरे में ऑप्शन क्या है, तो दूसरे में जब भी बोलिवियन प्लेट्यू पूछा जाता है तो किस तरह का प्लेट्यू पूछा जाता है, इंटर माउंटेन। तो आप अगर बोलिविया का पठार पूछा जा रहा है तो ये नहीं पूछा जाएगा कि कौन से देश में है, तो आप जानते ही हैं कौन से देश में है, किस तरह का है ये आपसे पूछा जाता है। This is the Brazilian highlands, इसको क्या कहते हैं, ब्राजीलियन हाईलैंड्स के नाम से जानते हैं। तो यहां तक आपका हो गया है, अब आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए ये आ गया आपका कौन सा क्षेत्र, तो ये पूरा क्षेत्र है किस चीज का, ये यूरेशिया का। अब देखिए इस map में थोड़ा सा आपको, थोड़ा सा map पे थोड़ा सा काम करना होगा, थोड़ा सा आपको map पे काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले देखिए ये जो शैडो किया हुआ है ये कौन सा पठारी क्षेत्र हो सकता है, तो याद रखिए ये वाला जो क्षेत्र मैंने शैडो किया है जो इंडिया के नॉर्थ में है, तो ये इसको हम कौन सा पठार कहें, तो इसको हम तिब्बत प्लेट्यू कह सकते हैं, तिब्बत का पठार। समझ गए, ये तिब्बत का पठार है, तिब्बत प्लेट्यू, याद रखिएगा तिब्बत का पठार। तो अब इससे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, तो मैंने कल आपको बताया था जो तिब्बत का पठार है ये किन दो पर्वतों के बीच है, मुझे बताइए। ये जो तिब्बत का पठार है इसमें हमने बताया था किन दो पर्वतों के बीच है, तो याद रखिएगा ये किसके बीच है, ये हिमालय के बीच और कुनलुन माउंटेन के बीच है, कुनलुन माउंटेन के बीच, हिमालय के बीच और कुनलुन माउंटेन के बीच, याद रखिएगा हिमालय और कुनलुन माउंटेन के बीच में है। इसका मतलब है ये कौन सा पठार होगा, तिब्बत का पठार, ये पूछा गया है कई बार, तो ये भी इंटर माउंटेन प्लेट्यू होगा। तो याद रखिएगा ये कौन सा पठार होगा, inter mountain plateau, inter mountain plateau होगा, याद रखिएगा इसको भी इंटर माउंटेन प्लेट्यू के नाम से जानते हैं। ये जरूर याद रखिएगा किन दो के बीच में है, समझ गए, इंटर माउंटेन प्लेट्यू, समझ गए। अब आइए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इंटर माउंटेन तो समझा ही दिया है। यहाँ पे देखिए ये जो छोटा सा मैं लिख रहा हूँ ये क्या है, ये पामीर का पठार है, पामीर का पठार, पामीर प्लेट्यू, पामीर प्लेट्यू। दूसरा एक, एक और क्वेश्चन इसमें लिख लीजिएगा, तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, हाईएस्ट तिब्बत का जो पठार है उसमें लिख लीजिएगा एक और question, highest plateau in the world, highest plateau. इसकी जो औसत ऊंचाई है ये 4000 मीटर है, 4000 मीटर इसकी एवरेज हाइट है। लेकिन ये एक एरिड रीजन है, डेजर्ट रीजन है। डेजर्ट का मतलब रेगिस्तानी क्षेत्र है और कोल्ड रेगिस्तान है, यानी शीत रेगिस्तान कह सकते हैं इसको। पामीर प्लेट्यू में देखिए, पामीर प्लेट्यू इसको हम क्या कहते हैं, roof of the world, roof of the world के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसको, रूफ ऑफ द वर्ल्ड के नाम से जानते हैं पामीर प्लेट्यू। ये आप देख रहे हैं पामीर, और ये देश जो देख रहे हैं ये कौन सा देश है, तो याद रखिएगा ये जो देश है तजाकिस्तान है।
तजाकिस्तान। तो अगर पूछा जाए पामीर का पठार कौन से देश में है? तजाकिस्तान में है, ठीक है, तजाकिस्तान में। अब आप कहेंगे कि सर सबसे ऊंचा पठार है तिब्बत का और रूफ ऑफ द वर्ल्ड, विश्व की छत, इसको क्यों कहते हैं? तो मैंने कल ही इस चीज़ को बता दिया था कि यहाँ पे चारों दिशाओं से पर्वत आके क्या होते हैं, मिल जाते हैं, तो सारे पर्वतों का ये छत कहलाता है। जैसे कून लून, तियन सान, अल्ताई सान, नान सान, इधर हिंदू कुश, काराकोरम, इधर आप देखिएगा जाग्रोस माउंटेन, एल्ब्रुस माउंटेन, ये सब जाके यहीं पे मिलते हैं पामीर। तो एक गांठ बना लेते हैं, नॉट बना लेते हैं, और इसीलिए इसको हम विश्व की छत कहते हैं। याद रखिएगा ये विश्व की छत कहलाता है। अब देखिए यहाँ, यहाँ पे देखिए ये हमारा कौन सा पठार है, तो ये तो आप जानते ही हैं, ये इंडिया का ये जो पठारी क्षेत्र है इसको हम कौन सा पठार कहते हैं? This is the Deccan plateau, याद रखिएगा दक्कन का पठार, याद रखिएगा दिस इज दक्कन प्लेट्यू। तो दक्कन का पठार क्या है? एक तरह का कौन सा पठार है, याद रखिएगा ये एक ज्वालामुखी पठार है, ये है वॉल्केनिक प्लेट्यू, याद रखिएगा कौन सा पठार? ज्वालामुखी का पठार, वॉल्केनिक प्लेट्यू ज्वालामुखी का पठार है। और ये किस तरह से ज्वालामुखी का पठार बना है? तो दरार से, याद रखिएगा फीसर एडप्शन से। तो ये किस तरह से बना है? तो ये बाय फीसर एडप्शन, यानी दरार के थ्रू बना है यहाँ पे ये, ये पठार, समझ गए। एक और पठार यहीं पे लिख लीजिएगा, यहीं पे, ये मैंने आपको बताया था, ये रीजन है जो मालवा का रीजन है, समझ गए, this is the region of Malwa. तो मालवा प्लेट्यू भी यहीं पे लिख लीजिएगा, मालवा का पठार जो ज्वालामुखी पठार है जिसके पूछे जाने की संभावना रहती है, समझ गए। मालवा प्लेट्यू ये भी क्या है, याद रखिएगा, ये मालवा का पठार जो दक्कन पठार के ऊपर में है, ये भी ज्वालामुखी पठार है, वॉल्केनिक प्लेट्यू है, यानी इसका भी निर्माण लावा के उद्गार से हुआ है, यानी प्लेट्यू, समझ गए। तो ये मालवा आप देख रहे हैं, ठीक है। अब, अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, अब देखिए, अब मैं इन सबको मिटा रहा हूं, ये सब आप लोगों ने लिख लिया होगा। तो ये अब देखिए, तो ये आपने लिख लिया है। अब देखिए, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगर पूछा जाए, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये जो रीजन है, यहाँ पे देखिए ये जो रीजन है यहाँ इसके ऊपर तारिम बेसिन है। याद रखिएगा कौन सा बेसिन है, ये तारिम बेसिन। तारिम बेसिन के बारे में हमने आपको क्या बताया था, तो ये याद रखिएगा। ये कहाँ है तारिम बेसिन? चाइना में। याद रखिएगा क्या है तारिम बेसिन, लिख लीजिए क्या है तारिम बेसिन। अब इससे जो क्वेश्चंस पूछा जाएगा ये क्या पूछा जाएगा कि तारिम बेसिन किन दो माउंटेन के बीच में है, तो याद रखिएगा तारिम बेसिन नीचे कुनलुन है, ऊपर तियनसान है। तो याद रखिए between Kunlun mountain, Kunlun mountain याद रखिएगा, कुनलुन माउंटेन और कौन सा तियनसान, तियनसान, तियनसान माउंटेन। तो ये जो तारिम बेसिन है ये क्या है, ये भी इंट्रा माउंटेन है, यानी इंटर माउंटेन है। याद रखिएगा क्या है, इंटर माउंटेन का मतलब अंतर पर्वतीय पठार है, एक तरह का बेसिन है, इंट्रा पर्वतीय पठार है, समझ गए? हाँ हम्म। अब देखिए इसके बाद यहाँ पे ये एक रीजन है, यहाँ पे आप देखेंगे ये जो रीजन है यहाँ पे गोबी प्लेट्यू है, this is the Gobi plateau, Gobi का पठार, गोबी पठार, यहाँ लिख लीजिए गोबी प्लेट्यू। गोबी एक तरह का रेगिस्तान भी है और चाइना में जितने भी आंतरिक रूप से आपका पठार है ये सब रेगिस्तानी क्षेत्र ही है। तो अगर पूछा जाए गोबी का पठार कहाँ है तो मंगोलिया और चाइना दोनों में है, याद रखिएगा। ये कहाँ है तो मंगोलिया में भी है, चाइना में भी है। तो ये गोबी का पठार मंगोलिया एंड चाइना दोनों में फैला हुआ है, समझ गए? तो मंगोलिया और चाइना दोनों में ये फैला हुआ है। हम्म हाँ, उसके बाद है, अ, उसके बाद याद रखिएगा अगर आपसे पूछा जाए लोएस प्लेट्यू, लोएस का पठार कहाँ पे है, तो याद रखिएगा ये कई बार पूछा गया है लोएस प्लेट्यू, लोएस प्लेट्यू के बारे में कई बार आपसे पूछा गया है। तो ये लोएस का पठार याद रखिएगा ये किस तरह का पठार है, तो ये विंड डिपोजिशन से बना है, विंड डिपोजिशन से बना है। ऐसे पठार को याद रखिएगा वायव्य पठार कहते हैं, वायव्य पठार या एयोलीन पठार, एयोलीन पठार, एयोलीन प्लेट्यू, यानी ये हवाओं के द्वारा जमा किए गए धूल से बना है। यानी ये मध्य एशिया में यहाँ पे जितने भी रेगिस्तान हैं, यहाँ पे जितने भी रेगिस्तान हैं इस रीजन में, यहाँ से हवाओं ने क्या किया है, उधर लोएस प्लेट्यू बना दिया है चाइना में। तो ये चाइना में और विश्व का सबसे बड़ा वायु निर्मित पठार है। याद रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा वायु निर्मित पठार है, लोएस का पठार, वायु निर्मित पठार है। अब देखिए यहाँ पे जैसे पा, पाकिस्तान के इस क्षेत्र में देखिए, यहाँ पे एक पठार है, इसको कहते हैं पोटवार प्लेट्यू। याद रखिएगा ये पाकिस्तान इंडिया के वेस्ट में, ये देखिएगा, इसको हम क्या कहते हैं, पोटवार प्लेट्यू, पोटवार प्लेट्यू, पोटवार का पठार, ये पाकिस्तान में है, इसका थोड़ा सा पार्ट इंडिया में है, लेकिन इससे क्या पूछा जाएगा, तो ये पाकिस्तान में है, आप जानते हैं पोटवार प्लेट्यू पाकिस्तान में है। इसके अलावा इससे पूछा जाएगा ये किस तरह से बना है, तो ये भी हवाओं के द्वारा डिपॉजिट किया गया है, तो उससे बना है, यानी एयोलिन है, एयोलिन प्लेट्यू। समझ गए कौन सा पठार है, तो हवा के द्वारा जमा किए गए धूल मिट्टियों से बना है, दिस इज एयोलिन प्लेट्यू। समझ गए, तो ये एक तरह का एयोलिन पठार है, एयोलिन पठार है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, म्यांमार। यहाँ देखिए ये पहले इसको बर्मा के नाम से जाना जाता था, यहाँ पे एक पठार है जिसको हम बर्मा में या फिर इसको म्यांमार कह सकते हैं। यहाँ पे जो पठार है इसको सान पठार कहते हैं, सान प्लेट्यू, सान प्लेट्यू। समझ गए, तो सान प्लेट्यू कहाँ है, याद रखिएगा। ये जो सान का पठार है, ये, ये जो सान का पठार है, सान प्लेट्यू है, ये कहाँ है, तो ये है म्यांमार में। और ये मान लीजिए आपसे पूछा जाए किसके द्वारा बनाया गया है, तो ये जलीय पठार है। समझ गए, जलीय पठार का मतलब क्या होता है कि मान लीजिए वहां पे नदियों ने डिपोजिशन किया है, डिपोजिशंस किया और धीरे धीरे अपलिफ्टमेंट हो गया उसका, तो ये एक तरह का क्या है, सान पठार है। तो इसको हम क्या कहेंगे, फ्लूवियल प्लेट्यू, फ्लूवियल प्लेट्यू। समझ गए, इसको हम क्या कहेंगे, दिस इज फ्लूवियल प्लेट्यू, यानी ये जलीय पठार कह सकते हैं इसको, जलीय पठार यानी फ्लूवियल प्लेट्यू के नाम से इसको जानते हैं, फ्लूवियल प्लेट्यू के नाम से इसको जानते हैं। फ्लूवियल प्लेट्यू याद रखिएगा, यहीं पे हमारे इंडिया में भी है ये जो चेरापूंजी का पठार या शिलोंग का पठार इसको कहते हैं। याद रखिएगा यहाँ पे शिलोंग प्लेट्यू है या इसको चेरापूंजी का पठार एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्या, चेरापूंजी प्लेट्यू।
चेरापूंजी का जो पठार है ये किस तरह का पठार है? तो ये भी एक तरह का फ्लूवियल प्लेट्यू है। याद रखिएगा शिलोंग पठार जो हमारे मेघालय में है ये भी एक तरह का क्या है? तो ये एक तरह का फ्लूवियल प्लेट्यू कह सकते हैं, इसको फ्लूवियल प्लेट्यू कह सकते हैं। नेक्स्ट, अब देखिए इधर, अब अगर मैं आपसे कहूं कि जो अब देखिए, अब यहाँ पे देखिए ये जो अरब है, सऊदी अरब यहाँ देख रहे हैं, तो यहाँ सऊदी अरब में जो आंतरिक रूप से एक पठार है इसको अरबियन प्लेट्यू कहते हैं। याद रखिएगा इसको अरबियन प्लेट्यू कहते हैं, सऊदी अरब में है। याद रखिएगा कहाँ है ये? सऊदी अरब में। तो ये जो है ये है Saudi Arab, Arabian plateau, Arabian plateau, समझ गए। तो ये अरबियन प्लेट्यू ये यहाँ पे सऊदी अरब में है, सऊदी अरब, सऊदी अरब में है। लेकिन अगर पूछा जाए कि ये किस तरह का प्लेट्यू है तो इसको कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू कहते हैं। कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू का मतलब होता है महाद्वीप के आंतरिक भाग में बना हुआ पठार, समझ गए। अगर कोई जो पठार है महाद्वीप के आंतरिक भाग में बना हुआ है तो उसको हम क्या कहेंगे? कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू के नाम से जानते हैं, कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू के नाम से उसको जानते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये तुर्की है और इस तुर्की में याद रखिएगा अनातोलिया का पठार है, Anatolian plateau, Anatolian, Anatolian plateau. ये अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अनाटोलियन प्लेट्यू कहाँ है, ये तुर्की में है, याद रखिएगा अनातोलिया का पठार, अनातोलियन प्लेट्यू। अब देखिए इधर देखिए, यहाँ पे अफ्रीका में बहुत ज़्यादा प्लेट्यू आप नहीं ढूंढ सकते। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाई पर्सिया का पठार कहाँ है, तो याद रखिएगा जो पर्सिया का पठार है, ये कहाँ है? तो ये है जर्मनी में। ये जो जर्मनी है ये पर्सिया यहाँ पे जर्मनी में पर्सियन प्लेट्यू है, पर्सियन प्लेट्यू, ये पर्सिया का पठार है, पर्सियन प्लेट्यू। तो इससे क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, पर्सिया का पठार कहाँ है? तो ये जर्मनी में है, याद रखिएगा ये जर्मनी में है। पर्सिया का पठार कहाँ है? तो ये जर्मनी में है। लेकिन ये बना कैसे है? तो ये मैं आपको बता दूं ये कैसे बना है, ये ग्लेशिएटेड प्लेट्यू है। ग्लेशिएटेड, ग्लेशिएटेड प्लेट्यू का मतलब कहा जाता है कि ये हिमानी निर्मित है। हिमानी निर्मित का मतलब हिमानी जो ग्लेशियर होता है अपने साथ बहुत सारे क्या करता है, बहुत सारे अपने साथ अवसाद को, मलबा को वो क्या करता है, डिपॉजिट कर देता है और उसी से बन जाता है। तो ये पर्सियन प्लेट्यू जो है ये एक तरह का ग्लेशिएटेड प्लेट्यू है, याद रखिएगा ग्लेशिएटेड प्लेट्यू है। अब देखिए यहाँ है स्पेन, स्पेन में याद रखिएगा यहाँ पे ये स्पेन का ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं ना, जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, इसको हम कहते हैं आइबेरियन प्लेट, आइबेरियन, आइबेरियन पेनिनसुला। याद, याद रखिएगा आइबेरियन अगर पेनिनसुला पूछा जाए कौन सा है तो वो पेनिनसुला, आइबेरियन पेनिनसुला का मतलब प्रायद्वीप होता है। ये स्पेन और पुर्तगीज है। यहाँ पे ये देख रहे हैं ना, ये, ये तीन तरफ से घिरा हुआ है समुद्र से, इसको आइबेरिया प्रायद्वीप कहते हैं और इसमें मेसाटा का पठार है। तो स्पेन में एक मेसाटा का पठार है, याद रखिएगा। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ मेसाटा, मेसाटा का पठार, मेसाटा प्लेट्यू पठार, मेसाटा का पठार आपसे अगर पूछा जाए ये कहाँ है पठार, तो स्पेन में है, याद रखिएगा। ये कई बार पूछा गया है, मेसाटा का पठार कहाँ है, तो ये स्पेन में है, याद रखिएगा स्पेन में है। तो यहाँ तक आपका हो गया है, यहाँ तक आपका हो गया। अब हम आते हैं किसमें, एक और इसमें देख लीजिए, ये जो यहाँ पे इंडिया में एक और मैं बता देता हूँ, यहाँ विंध्यन का पठार, ये भी एक तरह का जलीय पठार है, याद रखिएगा विंध्यन प्लेट्यू। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है विंध्यन प्लेट्यू, तो ये भी एक तरह का क्या है, जलीय पठार है, ये यानी फ्लूवियल प्लेट्यू है। तो ये यहाँ पे लिख लीजिए विंध्यन प्लेट्यू हमारे इंडिया में है, विंध्यन का पठार, तो ये भी क्या है, ये ये है जलीय, यानी इसको हम क्या कहेंगे, fluvial plateau, fluvial plateau, fluvial plateau, इसको भी फ्लूवियल प्लेट्यू हम कहेंगे। अंजलि जूम कर लो, देखो यूट्यूब में अगर आप एक्सपेंड करते हैं उंगली से तो हो जाता है, समझ गए। तो अपने मोबाइल को जूम कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे मैं अगर जूम करूंगा तो एक व्यक्ति के लिए होगा, एक जो दूसरा जगह इधर लिख रहा होगा उसको दिक्कत होगी। तो आप यूट्यूब ने ये फैसिलिटी दे दी है जूम करने का, तो आप उंगली रखिए स्क्रीन पे और जूम कर लीजिए, अपने आप हो जाएगा। तो यहाँ तक हो गया। अब चलते हैं अफ्रीका में। अफ्रीका में आइए। अब देखिए अफ्रीका, अब अफ्रीका में देखिए, अब अफ्रीका में कुछ ही पठार हैं। जैसे अफ्रीका को पठारों का ही कॉन्टिनेंट कहते हैं, तो ये जो अफ्रीका है इसको कॉन्टिनेंट ऑफ प्लेट्यू कहते हैं, कॉन्टिनेंट ऑफ प्लेट्यू, याद रखिएगा, कॉन्टिनेंट ऑफ प्लेट्यू के नाम से ये जाना जाता है। तो ये जो क्षेत्र है इसमें सबसे ज़्यादा बार पूछा गया जो पठार है, याद रखिएगा ये कौन सा है, इथोपिया में, यहाँ पे एक प्लेट्यू है, समझ गए। इसको एबिसीनिया का पठार कहते हैं, एबिसीनियन प्लेट्यू। तो याद रखिएगा ये जो प्लेट्यू है, ये प्लेट्यू कौन सा प्लेट्यू है, एबिसीनियन, एबिसीनियन प्लेट्यू, याद रखिएगा अबिसीनिया का पठार, ये इथोपिया में है, याद रखिएगा अबिसीनिया का पठार, एबिसीनियन प्लेट्यू, ये इथोपिया का क्षेत्र है, ये इथोपिया में है, इथोपिया में है अबिसीनिया का पठार। ये कभी बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, इसे इथोपियन हाईलैंड भी कहते हैं, इथोपियन याद रखिएगा हाईलैंड्स के नाम से भी जानते हैं, इथोपियन हाईलैंड, इथोपियन हाईलैंड्स के नाम से भी इसको जानते हैं। हाँ, इथोपियन हाईलैंड्स के नाम से इसको जानते हैं। अब देखिए कौन सा है, दक्षिण अफ्रीकन प्लेट्यू। अफ्रीका का ये जो पूरा क्षेत्र है आप देखेंगे यहाँ से लेकर ये पूरा क्षेत्र ये दक्षिण अफ्रीका के पठारी क्षेत्र के ही रूप में कहा जाता है। तो याद रखिएगा दक्षिण अफ्रीकन प्लेट्यू, ये पूरा प्लेट्यू ही है, ये पूरा रीजन ही प्लेट्यू है। और किसका पार्ट है, याद रखिएगा गोंडवाना लैंड का पार्ट है। तो ये जो पार्ट है ये साउथ अफ्रीकन प्लेट्यू है, साउथ अफ्रीकन प्लेट्यू।
समझ गए? तो ये साउथ अफ्रीकन प्लेट्यू है। तो अफ्रीका में आप याद रखिएगा ये जो पठार है यानी अबिसीनिया का पठार, ये सबसे ज्यादा बार पूछा गया है। बाकी बाकी इंटरसेक्टेड नहीं है। इंटरसेक्टेड का मतलब ये कटे फटे और जगह पे भी नहीं है, अन्य नामों से इसे नहीं जाना जाता है। समझ गए? यहां तक हो गया तो मुझे बताइए आगे चलें। नेक्स्ट देखिए ऑस्ट्रेलिया, ये देखिए ये जो ऑस्ट्रेलिया का पठार है, ये जो ऑस्ट्रेलिया का जो पठार है इसको कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया में आप देखेंगे ऑस्ट्रेलियन प्लेट्यू, ये वेस्टर्न पार्ट में ज़्यादा है, पश्चिमी क्षेत्र में ये बहुत ज़्यादा है। और याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन प्लेट्यू ये एक तरह का कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू है, कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू है। तो ये कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू के नाम से भी जाना जाता है। कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू यानी महाद्वीपीय पठार है, यानी आंतरिक भागों में ये फैला हुआ है। इस तरह से आपका सारा प्लेट्यू हो गया है, जो भी एग्जाम में आते हैं उसको हम हमने पूरा किया है। तो किम्बरले, किम्बरले साउथ अफ्रीका में है। तो किम्बरले तो क्या है, एक तरह का रीजन है। किम्बरले किस चीज के लिए जाना जाता है? डायमंड माइंस है। तो किम्बरले क्या है? शिवम सर इनके नेम में मेन डिफरेंस क्या है? कौन से नेम में मुझे बताइए, कौन से नेम में? ठीक है, तो और कोई क्वेश्चन है तो पूछिए। हम्म, कॉन्टिनेंटल महाद्वीपीय, महाद्वीपीय का मतलब होता है महाद्वीप के आंतरिक भागों में जो बना हुआ, यानी समुद्र से उसका लेना देना नहीं हो, समुद्र से बहुत दूर हो, महाद्वीप के आंतरिक भागों में और एक बृहत स्तर पे उसका निर्माण होता है, उसको कॉन्टिनेंटल कहते हैं। समझ गए? फ्लूवियल का मतलब क्या होता है? फ्लूवियल का मतलब होता है कि जलीय पठार है। जल का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं आपसे कहूँ कि विंध्यन क्या था, एक तरह समुद्र में पहले क्या था, विंध्यन सागर था वहां पे, और वहां चूना पत्थर का क्या हुआ, निक्षेप हुआ है, और वहां क्या हुआ, डिपोजिशन हुआ, और धीरे धीरे प्लेटों के टकराने से ये पार्ट ऊपर उठ गया, तो ये क्या बन गया, एक प्लेट्यू बन गया। और प्लेट्यू तब कहेंगे जब उसका एवरेज हाइट 300 से 700 मीटर के बीच होगा। तो विंध्याचल में ऐसे बहुत सारे रीजन है, क्योंकि ये रेजिडुअल प्लेट्यू है, रेजिडुअल पठार है या रेजिडुअल हिल्स है, तो कोई भी हिल्स अगर बहुत ज़्यादा कट फट जाए तो वो क्या बन जाएगा, धीरे धीरे पठार बन जाएगा, और पठार को भी काट फाट दीजिए, मैदान बच जाएगा। समझ गए? तो तमिलनाडु का जो क्षेत्र है कोरोमंडल का, उसको हम क्या कहते हैं, कोरोमंडल प्लेट्यू भी कहते हैं, कोरोमंडल एक प्लेन के रूप में भी जानते हैं। समझ गए? कुछ पिक्स एंड प्लेट्यू के नेम सेम हो तो डिफरेंस कैसे पता चलेगा? ये ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा विश्व में जो पिक और प्लेट्यू सेम है। समझ गए? हाँ, ये माउंटेन हो सकते हैं, जैसे अगर मैं कहूँ किलीमंजारो इज द पिक, लेकिन Kilimanjaro is also the mountain. समझ गए? पठार और पिक नहीं होते हैं, पठार और पिक का एग्जाम्पल रेयर ही मिलेगा आपको। ठीक है, तो सभा समाप्त होती है, सभा समाप्त होती है। आपका दिन मंगलमय हो। फिर से कल एक नए टॉपिक में आएंगे, शाम पाँच बजे फिर मिल, साढ़े पाँच बजे मिलते हैं फिर से एनवायरनमेंट की क्लास में। थैंक यू वेरी मच. आप सबका दिन शुभ हो। शिवम, हयात, अंजलि, रॉकी, हैरीबुक और तनु शेख, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।